नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। मैं यश राज तिवारी आज आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ हूं अगस्त 2024 के मासिक राशिफल को लेकर। आज के इस राशिफल के कार्यक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं कि इस मंथ आपके करियर में क्या चेंजेस आने वाले हैं, आपकी वर्क लाइफ कैसी होने वाली है, आपकी फाइनेंशियल लाइफ, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन इस मंथ में कैसी होने वाली है, आर्थिक स्थिति, धन की स्थिति कैसी रहेगी, साथ ही साथ प्रेम संबंध में क्या स्थिति है, मैरिड लाइफ में क्या स्थिति होने वाली है, ओवरऑल आपकी लव लाइफ, आपकी पर्सनल लाइफ के विषय में भी चर्चा आज के इस राशिफल के कार्यक्रम में होने वाली है। आज का ये जो राशिफल का कार्यक्रम है आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, अर्थात आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है वही आपकी चंद्र राशि है। और यदि आपको अपनी चंद्र राशि नहीं पता है तो आप अपनी नाम राशि के आधार पर भी इस राशिफल के कार्यक्रम को देख सकते हैं। तो अगस्त 2024 के मंथ में यदि हम देखें तो जिस तरह से प्लैनेट्स आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, ये मंथ के फर्स्ट हाफ में तो ऐसे ही रहने वाले हैं। चार ग्रहों का राशि परिवर्तन जो है वो मंथ के सेकेंड हाफ में होने वाला है। इसमें सूर्य का राशि परिवर्तन 16 अगस्त 2024 को होगा और सूर्य कर्क राशि को छोड़कर के सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। बुध का राशि परिवर्तन 22 अगस्त को होगा, वो मिथुन राशि को छोड़कर के कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। शुक्र का राशि परिवर्तन 25 अगस्त को होगा, जो कि सिंह राशि को छोड़कर के अपनी नीच राशि कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। और मंगल का राशि परिवर्तन 26 अगस्त को होने वाला है, जो कि अपनी वृषभ राशि को छोड़कर के मिथुन राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। तो इन्हीं गोचर की कंडीशंस के आधार पर यह राशिफल आज का आप सुनेंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चर्चा प्रारंभ करते हैं राशियों के क्रम में पहली राशि अर्थात मेष राशि के जातकों के लिए अगस्त 2024 का ये मंथ क्या लेकर के आ रहा है। मेष राशि के जातकों के लिए यदि हम देखते हैं तो मंथ के फर्स्ट हाफ में जैसा कि मैंने बताया कि सभी ग्रहों का जो मूवमेंट है वो एज इट इज जैसा स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है वैसा ही रहने वाला है। और आपके राशिपति का राशि परिवर्तन जो होगा वो 26 अगस्त को होगा, तो फिर तो मंथ के दो तीन चार दिन ही बच जाएंगे। तो हम इसको इसी आधार पर समझते हैं। राशिपति बने हुए मंगल जन्म कुंडली के धन भाव में गोचर करने जा रहे हैं, गोचर कुंडली के धन भाव में गोचर करने जा रहे हैं। अब ज्योतिष शास्त्र का कथन है कि लग्नेश या राशिश जिस भाव में बैठता है उस भाव की वृद्धि हो जाती है। अब लग्नपति बने हुए मंगल द्वितीय भाव में गोचर करेंगे तो द्वितीय भाव किन चीजों का है? द्वितीय भाव होता है आपके संचित धन का, आपके पैतृक संपत्ति का। तो आपको धन का संचयन इस मंथ में देखने में मिलेगा, धन का आगमन होगा, धन का संचयन भी इस मंथ में होता हुआ दिखाई दे रहा है। पैतृक संपत्ति को लेकर किसी भी तरह की परेशानी थी तो वो इस मंथ में सॉल्व हो सकती है। पैतृक संपत्ति को लेकर के कोई विवाद था तो वो सॉल्व हो सकता है। आपकी पैतृक संपत्ति का उचित मूल्यांकन आपको इस मंथ में देखने में मिल सकता है। कुछ परेशानी भी है। दू-, दूसरा भाव कुटुंब और आपकी वाणी का होता है। मंगल एक उग्र प्लैनेट है और गुरु भी वहीं पर गोचर कर रहे हैं जो कि सत्यवक्ता को प्रदर्शित करते हैं, सत्यवादी बोली या सत्यवादी भाषा को प्रदर्शित करते हैं। और मंगल वहां पर उग्रता के कारक लग्नेश होकर के बैठे हैं तो आपकी वाणी में कड़वाहट उत्पन्न करेंगे, जिसके चलते आपके संबंध जो हैं वो अपने करीबी जनों से खराब हो सकते हैं, तो आपको इस मंथ में अपनी वाणी पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। धन के मामले में ये मंथ आपके लिए ओवरऑल काफी अच्छा होने वाला है। धन की स्थिति, धन का आगमन भी दिखाई दे रहा है, चूंकि शनि वक्री है लाभेश होकर के, और धन का संचयन भी आपके लिए गोचर कुंडली के अकॉर्डिंग दिखाई पड़ रहा है। तो धन इत्यादि को लेकर के आपको इस मंथ में किसी भी तरह की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। मंगल की दृष्टि पंचम पर, अष्टम पर और नवम भाव पर होने वाली है। मंगल की दृष्टि पंचम भाव पर होगी तो आपके ज्ञान में वृद्धि ही होगी, नई चीजों को आपको सीखने की इच्छा होने वाली है। साथ ही साथ आप प्रैक्टिकल नॉलेज की तरफ ज्यादा जाएंगे, जो थ्योरेटिकल नॉलेज है उसमें आपकी शिक्षा जरूर इस मंथ में आपको डिस्टर्ब देखने में मिल सकती है। लव रिलेशनशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से यदि हम देखते हैं तो बुध और शुक्र की उपस्थिति पंचम भाव में है, तो बुध और शुक्र, तो सप्तम पति बने हुए शुक्र जब पंचम भाव में गोचर करेंगे तो कहीं ना कहीं लव लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से ये समय तो अच्छा हो जाएगा, यानी कि आपके अपने लव्ड वंस के साथ में जो डिस्टेंस था वो मिटने वाला है, क्लोजनेस होने वाली है। बट दिक्कत क्या है कि सिक्स्थ लॉर्ड बुध भी फिफ्थ हाउस में है और इन दोनों ही ग्रहों को शनि और मंगल दोनों ही देख रहे हैं, तो क्लोजनेस बढ़ेगी और क्लोज आएंगे तो लड़ाई हो जाएगी या गलतफहमी हो सकती है। तो आपको यही इस बात का ध्यान रखना है कि गलतफहमी को आने से बचाएं, और यदि आप अपनी वाणी पर नियंत्रण रखते हैं तो एवरेज आपकी लव लाइफ इस मंथ में जाने वाली है। हाँ, इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये मंथ अच्छा है कि यदि आप अपनी मैरिड लाइफ को, यदि आप अपनी रोमांटिक लाइफ को शादी में कन्वर्ट करना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि आप के पेरेंट्स आपकी लव मैरिज के लिए एग्री हो, तो आपको इस मंथ में अपने पेरेंट्स से अपने पार्टनर के विषय में चर्चा कर लेनी चाहिए। इस पॉइंट ऑफ व्यू से मंथ आपके लिए फेवरेबल दिखाई देता है। मैरिड लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो वाइफ की या जीवन साथी के हेल्थ में कुछ हद तक उतार चढ़ाव आपको देखने में मिल सकते हैं, परंतु जीवन साथी से प्रेम मिलना, जीवन साथी के साथ में घूमने जाना या जीवन साथी के साथ में धार्मिक कृत्यों में जुड़ना इस मंथ में संभव दिखाई देता है। करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा जाए तो ओवरऑल करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका ये मंथ काफी अच्छा है। यदि आप नौकरी में थे और प्रमोशन चाह रहे थे तो प्रमोशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये मंथ आपके लिए अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है। अकस्मात रूप से धन का आगमन, अकस्मात रूप से धन का संचयन भी होता हुआ दिखाई दे रहा है। शेयर मार्केट इत्यादि में यदि आप इन्वेस्ट करते हैं तो भी आपके लिए मंथ काफी अच्छा जाता हुआ मुझे मेष राशि के जातकों के लिए दिखाई दे रहा है। सीने में जलन की शिकायत हो सकती है, माता के स्वास्थ्य में परेशानियां आपको देखने में मिल सकती है, माता के जोड़ों में, हड्डियों में दर्द की शिकायत हो सकती है, तो इसका आपको ध्यान रखना है। पिता के साथ मतभेद करने से बचें, पिता का अपमान करने से आपको इस मंथ में बचना चाहिए। सूर्य पर राहु की दृष्टि, यदि आपको हार्ट से संबंधित परेशानी थी, सीने में जलन इत्यादि की शिकायत या हृदयजन्य किसी भी तरह का रोग था तो आपको जाकर के अपने डॉक्टर से सलाह इस मंथ में ले लेनी चाहिए। स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से बाकी देखा जाए तो पेट जन्य रोग, पेट से संबंधित परेशानियां आपको इस मंथ में देखने को मिल सकती हैं। करियर आपका अच्छा है, ट्रांसफर चाह रहे थे तो ट्रांसफर होता हुआ इस मंथ में दिखाई दे रहा है। अगर अनचाहा ट्रांसफर आपका हो गया था और वापस से उसी जगह पर जाना चाह रहे थे तो आपको इस मंथ में वापस से जिस जगह पर आप थे उस जगह पर जाने के लिए प्रयास करना चाहिए। यदि आप सिंगल हैं और आपका ब्रेकअप हुआ था तो एक्स पार्टनर के लाइफ में लौटने की पॉसिबिलिटीज भी इस मंथ में आपके लिए बनती हैं।
और अगर हम आपके लिए देखते हैं तो तीसरे का स्वामी पांचवें भाव में है। आपको अपनी पराक्रम को, आपकी बुद्धि को विकसित करने में लगाना चाहिए। जो प्रैक्टिकल नॉलेज की मैंने बात कही है, आपको उस नॉलेज को गेन करने के लिए, उस नॉलेज को अटेन करने के लिए अपनी रिसर्च को थोड़ा बढ़ाना चाहिए और अपना एफर्ट्स, अपना पराक्रम करना चाहिए अपने प्रैक्टिकल नॉलेज को, अपने ज्ञान की वृद्धि करने में, जो कि आने वाले समय में आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लाभ दे करके जाएगा। मंगल जब राशि परिवर्तन करेंगे तो 26 अगस्त के बाद करेंगे, तो इस विषय में हम चर्चा जो नेक्स्ट सितंबर मंथ का राशिफल होगा वहां पर कर लेंगे। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष राशि के जातकों के लिए अगस्त 2024 का राशिफल। आशा करता हूं कि मेष राशि के जातक मेरे द्वारा बताए गए इस राशिफल के कार्यक्रम से संतुष्ट होंगे। कुछ उपाय जो मेष राशि के जातकों के लिए मुझे लगता है कि इस मंथ में करने चाहिए वो है, सबसे पहले सूर्य की आराधना, सूर्य भगवान को जल प्रदान करना, आदित्य हृदय स्तोत्र का रविवार के रविवार पाठ करना, साथ ही साथ शनि वक्री अवस्था में तो हनुमान जी के मंदिर में जाकर के यदि आप दर्शन कर लेते हैं तो ये उपाय करना ही आपके लिए इस मंथ में काफी ज्यादा बेनिफिशियल में होता हुआ दिखाई दे रहा है। और आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना है, ये आपके लिए सबसे बड़ी सलाह इस मंथ के लिए होने वाली है। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ और उसका माध्यम आप सभी दर्शक बने। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।